अस्सलाम वालेकुम क्लास स्टूडेंट्स, आज हम लोग चैप्टर नंबर फर्स्ट का नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे। टॉपिक का नेम है Consumption Function, तफ़ाउल सर्फ। Consumption Function, तफ़ाउल सर्फ। The part of income which is spent on the purchase of goods and services is called consumption and consumption change as change in income. यानी आमदनी जब चेंज होती है तो कंजप्शन यानी सर्फ भी चेंज हो जाता है। इनकम के चेंज होने से कंजप्शन भी चेंज हो जाता है। Thus consumption is the function of income, जिसे हम यूँ लिखते हैं C is equal to function of Y. Consumption is the function of income. Consumption को हम स्टूडेंट सी से शो करते हैं, इनकम को हम वाई से शो करते हैं। या हम यूँ भी कह सकते हैं आमदनी बढ़ने से सर्फी अखराजात में इजाफ़ा और आमदनी के कम होने से सर्फी अखराजात में भी कमी हो जाती है। और सर्फी खर्च का इन्हिसार जो होता है वो इनकम यानी आमदनी पर होता है, इसलिए आमदनी बढ़ने से सर्फी अखराजात में इजाफ़ा और आमदनी के कम होने से सर्फी अखराजात में भी कमी हो जाती है। आमदनी और सर्फ के यानी इनकम और कंजम्पशन के इस रिलेशनशिप को, इस ताल्लुक को Consumption Function यानी तफ़ाउल सर्फ भी कहते हैं हम लोग, और मैलान सर्फ भी इसको कहा जाता है। सर्फ आमदनी का तकसीरी तफ़ाउल है। C is equal to function of Y, इसे हम उर्दू में कहते हैं सर्फ आमदनी का यानी कंजप्शन और आमदनी का तकसीरी तफ़ाउल है। नेक्स्ट हमारे पास Consumption Function के कॉन्सेप्ट्स हैं। तफ़ाउल सर्फ यानी Consumption Function को समझने के लिए हमें दो अहम तसव्वुरात की वजाहत करना ज़रूरी होता है स्टूडेंट। फर्स्ट है हमारे पास average propensity to consume APC and marginal propensity to consume यानी MPC. APC and MPC दो कॉन्सेप्ट्स हैं हमारे पास स्टूडेंट्स Consumption Function के। First average propensity to consume औसत मैलान सर्फ जिसे हम उर्दू में कहते हैं। The ratio of consumption any particular level of income in a specific time period. The ratio of consumption to any particular level of income in a specific time period. आमदनी की किसी मखसूस सतह पर आमदनी और सर्फ के बाहमी निस्बत को यानी बाहमी रेशो को औसत मैलान सर्फ कहा जाता है या औसत मैलान सर्फ कहते हैं। एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम भी हम कहते हैं। फार्मूला है हमारे पास APC is equal to C O Y. जैसे कि पीछे मैंने बताया है सी को हम कंजप्शन से शो करते हैं एंड वाई को इनकम से, और APC stand for average propensity to consume. इसका फार्मूला है एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम का APC is equal to C over Y. और उर्दू, उर्दू में हम इसको यूँ कहते हैं औसत मैलान सर्फ is equal to सर्फ ओवर आमदनी। कंजप्शन को उर्दू में हम सर्फ और इनकम को हम उर्दू में आमदनी कहते हैं। एग्जाम्पल है हमारे पास students, if the monthly income of an individual is rupees thousand and his consumption is rupees eight hundred, APC will be, APC is equal to eight hundred over thousand is equal to zero point eight.
यानी अगर एक शख्स की आमदनी एक हज़ार रुपये हो और उसका जो कंजप्शन है, यानी जो उसका सर्फ है वो आठ सौ हो, आमदनी कितनी हो? एक हज़ार रुपये और कंजप्शन यानी सर्फ कितना हो? आठ सौ हो तो उसमें औसत मैलान सर्फ दर्ज ज़ैल होगा। A P C is equal to C over Y था ना तो स्टूडेंट्स सी जो है हमारा जो कंजप्शन है, जो सर्फ है वो कितना है? आठ सौ है और वाई जो हमारा कितना है, इनकम जो थी हमारी एक हज़ार थी तो वो यहाँ हमने यहाँ लिखी आठ सौ को और अब हम एक हज़ार को तकसीम करेंगे तो हमारे पास जो आंसर निकलेगा वो ज़ीरो पॉइंट एट निकलेगा। अगेन बता देती हूँ, इनकम आमदनी हमारी एक हज़ार रुपये है और ख़र्च हमारा कितना है? आठ सौ है, यानी कंजप्शन कितना है? आठ सौ है। इनको जब दोनों को हम आपस में डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा वो ज़ीरो पॉइंट एट आएगा। ये तो होगा एपीसी। नेक्स्ट है हमारे पास marginal propensity to consume. MPC is the ratio of change in a consumption to change in income. सिर्फ आमदनी का तकसीरी तफ़ाउल है, यानी consumption is the function of income है, इसलिए आमदनी में तब्दीली से सर्फ में भी तब्दीली होती है। यानी जब हमारी इनकम चेंज होती है तो हमारी कंजप्शन में भी चेंजिंग चेंजेस आ जाती हैं। इसलिए आमदनी में तब्दीली और सर्फ में तब्दीली के बाहमी रेशो को मुख्ततिम मैलान सर्फ यानी मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम कहते हैं। और इसे हम, इसका जो फार्मूला है वो ये है, M P C is equal to change C over change Y. When change C means change in consumption and change Y in change in income. यानी चेंज सी को हम चेंज इन कंजप्शन कहते हैं और चेंज वाई को चेंज इन इनकम कहते हैं। एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं students. Example, if the income of the individual increase in increase in rupees thousand to fifteen hundred and his consumption rises from to rupees eight hundred to twelve hundred, marginal propensity to consume is calculated. MPC is equal to change C over change Y. अगर एक शख्स की आमदनी एक हज़ार रुपये से बढ़कर पंद्रह सौ हो जाती है और उसका सर्फी खर्च आठ सौ से बारह सौ हो जाता है। एक शख्स की आमदनी एक हज़ार रुपये से बढ़कर पंद्रह सौ हो जाती है और उसका कंजप्शन यानी जो ख़र्च है वो आठ सौ से बढ़कर बारह सौ हो जाता है, तो इसका मुख्ततिम मैलान सर्फ दर्ज ज़ैल होगा M P C is equal to change C over change Y. जो हमारा कंजप्शन था बारह सौ, यानी आठ सौ से बढ़कर वो जो बारह सौ हुआ था हमारा ख़र्च, तो बारह सौ को जब हम आठ सौ से माइनस करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो फोर हंड्रेड यानी चार सौ आएगा। हमारी जो इनकम थी एक हज़ार से बढ़कर पंद्रह सौ हुई है, तो पंद्रह सौ को जब हम एक हज़ार से माइनस करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, पाँच सौ आएगा।
बारह सौ को आठ सौ से जब हम माइनस कर रहे थे कंजप्शन को तो हमारे पास कितना आंसर आया है? चेंज सी सॉरी फोर हंड्रेड आया है, चार सौ आया है। और पंद्रह सौ को जब हमने माइनस एक हज़ार से किया है तो हमारे पास आंसर कितना आया है? पाँच सौ आया है। अब चार सौ को पाँच सौ से जब हम डिवाइड करेंगे तो स्टूडेंट्स हमारे पास आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट एट, यानी चार सौ को पाँच सौ से तकसीम करने से हमारे पास आंसर कितना आया है? Zero point eight. Again example repeat कर देती हूँ, यानी जो हमारा जो इनकम है वो एक हज़ार से बढ़कर पंद्रह सौ हो जाती है और आठ सौ से ख़र्च, जो हमारा ख़र्च है वो आठ सौ से बढ़कर बारह सौ हो जाता है। इनको जब हम आपस में माइनस करेंगे, कंजप्शन को जब माइनस करेंगे तो बारह सौ से आठ सौ को तो चार सौ आंसर आता है, पंद्रह सौ को जब यानी इनकम को जब हम माइनस करेंगे पंद्रह सौ से एक हज़ार से तो पाँच सौ आता है। तो इनको आपस में जब तकसीम करेंगे चार सौ और पाँच को, पाँच सौ को, तो हमारे पास जो आंसर आता है वो ज़ीरो पॉइंट एट आता है। ए पी सी का जो हमारे पास आंसर आया था स्टूडेंट्स वो भी ज़ीरो पॉइंट एट आया था और हमारे पास जो एम पी सी का आंसर आया वो भी ज़ीरो पॉइंट एट आया है। दोनों के जो आंसर आए हैं स्टूडेंट्स वो सेम आया है, ए पी सी का भी ज़ीरो पॉइंट एट और एम पी सी का भी ज़ीरो पॉइंट एट। आज जो हमने स्टूडेंट्स टॉपिक डिस्कस किया था वो Consumption Function था और नेक्स्ट इंशाल्लाह हम लोग सेविंग, सेविंग फंक्शन को डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you class.